Hello everyone friends, welcome back to magical hand. आप सब कैसे हो? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हम थ्री आइडिया बनाएंगे। बची हुई kurti है या फिर बचे हुए ब्लाउज पीस के टुकड़े हैं, छोटे मोटे कतरन हैं, तो कोई भी कपड़ा आप पुराना भी यूज़ कर सकते हैं। Twenty seven by four point five inches का ये पार्ट लिया है और इसे क्विल्ट करके रेडी कर लिया पूरा। फिर उसमें से कटिंग की फिफ्टीन बाय इलेवन इंचेस के दो पार्ट लिए हैं। उसे यहाँ से हल्का सा राउंड शेप दे देंगे, इसी के नाप से दूसरा पार्ट कट करेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे रेडीमेड बेल्ट लिए हैं, आप चाहें तो कपड़े का बना सकते हैं। फोर्टी टू इंचेस इस बेल्ट की लंबाई है। अब हम बेल्ट को यहाँ पे देखिए इस तरीके से अटैच करना है। साइड से हमें फाइव इंचेस की मार्किंग करनी है और सीधी सी हमें नाइन इंचेस तक मार्किंग कर लेनी है। फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, ज़रा सा भी यूज़फुल लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल्ट को इस तरीके से अटैच करने के बाद अब हम यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट लेंगे इलेवन बाय नाइन इंचेस का, जिसे हम इस तरीके से राउंड शेप देंगे और फिर इसे फोल्ड करके इसी के नाप से दूसरी साइड के जो कॉर्नर है उसे भी हम कट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें टू इंचेस पे एक लाइन खींच लेनी है और फिर यहाँ पे कट लगाना है। और कट लगाने के बाद यहाँ हम अटैच करेंगे एक जिप, जिसे इस तरीके से टॉप स्टिच करें और फिर आप ऊपर का जो पार्ट है उसे अटैच करें और इसी के नाप से एक कपड़ा कट कर लीजिए, बैक साइड में अटैच करें और फिर यहाँ एक पॉकेट बनकर रेडी हो जाएगा। Twenty one by three inches का हम लेंगे बॉर्डर और ये जिप जहाँ है वहीं से आपको अटैच करना स्टार्ट करना है और थोड़ा थोड़ा सा आपको खुला रखना है। अब हम जिप के लिए eighteen by twenty two point five inches का पार्ट लेंगे। इसके साथ हमें जिप को अटैच करना है, उसके बाद टॉप स्टिच कर लेना है और ये जो पार्ट है उसे आपको यहाँ पे जॉइंट करना है। इस तरीके से दोनों साइड से आपको जॉइंट करके यहाँ पे पैक कर लेना है। अब हम इसे करेंगे सीधा और फिर इसे फोल्ड करते हुए नीचे से फोल्ड कर लेंगे और ये जो पार्ट है उसे सेंटर में अटैच करते हुए पूरे में स्टिच कर लेंगे। देखिए मैं आपको बताती हूँ कैसे आपको स्टिच करना है। कुछ इस तरीके से पकड़ते हुए बहुत ही इजी है, आप हल्के हाथों से इसके ऊपर स्टिच करते जाइए और आपका पॉकेट बनकर रेडी है। अब हम बॉर्डर लेंगे twenty nine by seven point five inches. यहाँ पे अगर आपको जितना भी बड़ा ट्रैवल बैग बनाना है उस हिसाब से आप बड़ा ले सकती हैं। अब दोनों साइड मेन पार्ट में सेवन इंचेस पे मार्किंग करेंगे और बॉर्डर को यहाँ से अटैच करना स्टार्ट करेंगे, दूसरी साइड तक आपको अटैच करना है।
अब हम twenty point five by seven inches का एक बॉर्डर लेंगे, जिसे यहाँ पे जिप को आपको अटैच करना है। इसके नाप से ही आपको कट करना है। उसके बाद जिप को अटैच करने के बाद आप ये बॉर्डर के साथ इसे जोड़ लेंगे और दूसरी साइड भी आप बॉर्डर को जोड़ लें। और आप चाहें तो सेंटर से भी जिप को अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे आप जिप वाला जो पार्ट है उसे मेन पार्ट के साथ जोड़ें। दूसरा पार्ट लीजिए, कॉर्नर से पकड़े और पूरे राउंड में स्टिच कर लीजिए। और फिर हम इसे सीधा करके आपको दिखाते हैं। तीन पॉकेट है इसमें टोटल और यहाँ से आप बहुत सारा सामान अच्छे से सेट करके रख सकते हैं, आप देख सकती हैं। और ऊपर की ओर भी आप चार्जर वगैरह है, डेटा केबल है, वो सब रख सकती हैं। और एक पॉकेट यहाँ पे भी है। तो ये हमारा फर्स्ट DIY था, जो होप करती हूँ आपको पसंद आएगा। और वीडियो चैनल पे नए हो तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। ये ब्लाउज पीस का बचा हुआ कपड़ा है जिसका हम reuse करने वाले हैं। सबसे पहले हमने लेस को अलग कर लिया है और लेस का ही यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ से अच्छे से सेट करके लेस को हमने निकाला है। अब ये जो छोटा टुकड़ा था उसे हम बड़ी लेस के साथ जोड़ लेंगे। इसे जोड़ने के बाद इसका मैं एक बार नाप बता दूं तो 18 इंचेस लंबाई है, 2.5 इंचेस इसकी चौड़ाई है। इसे ऐसे सेंटर से फोल्ड करके एक स्टिच लगा के जोड़ दीजिए। फिर हम इसे ऐसे चुनट लेके बनाते जाएंगे। कुछ इस तरीके से आपको बनाते जाना है। फिर आप इस तरीके से राउंड राउंड करके इसका फ्लावर्स भी बना सकती हैं। देखिए इसी तरीके से आपको ऐसा दूसरा कलर का भी रफल्स बना के रेडी करनी है और इसी तरीके से सेट करनी है। अब हमने एक छोटा सा पार्ट लिया है जिसका नाप है seven by five point five inches. इसे ऐसे फोल्ड कीजिए, एक बार और फोल्ड करें। कॉर्नर से आपको देना है राउंड शेप। तो ये जो पार्ट हमारा बनकर रेडी हो चुका है उसे हम साइड से एक पाइपिंग लगाएंगे। ऐसे फोल्ड करते हुए आपको पाइपिंग को लगाना है, इस तरीके से रखना है और पूरे राउंड में आपको स्टिच करना है। और यहाँ पे भी आप इसे फोल्ड करके पैक कर लीजिए और फिर यहाँ पे फिनिश करें। इस तरीके से हमने ये पार्ट रेडी किया। अब ये जो रफल्स है उसे ऐसे ऐसे सेट करते हुए आपको यहाँ पे स्टिच करके एक फ्लावर बना लेना है।
तो यहाँ आप देख सकते हैं एक क्यूट सा फ्लावर बनकर रेडी हो चुका है। अब हमने एक डोरी ले ली है, क्रॉस में कट की हुई कपड़ा लिया है जिसे फोल्ड करके डोरी बनाएंगे। डोरी बनाने के बाद सेफ्टी पिन की मदद से हमें यहाँ पे जो हमने होल रखा था वहीं से इन कीजिए और दूसरी साइड का जो होल है वहाँ से आपको निकाल लेना है। तो यहाँ पे हमारा मेन पार्ट रेडी है और डोरी में हम नोट लगा लेंगे ताकि मोती जैसी डिजाइन बनकर रेडी हो जाए। अब हम दो कपड़ा ले लेंगे। एक कपड़ा जो हमने लिया है उसका मैं आपको पहले नाप बता देती हूँ। तो यहाँ से इसका नाप है फिफ्टीन इंचेस और लंबाई इसकी है ट्वेंटी सिक्स इंचेस। यहाँ से इसे फोल्ड करना है दोनों साइड से, ऊपर नीचे दोनों साइड से आपको फोल्ड करना है। ना ही फोम डालना है, ना, ना ही अस्तर डालना है, कुछ नहीं करना है। और बेल्ट के लिए आपको यहाँ पे फोर्टीन बाय फाइव इंचज़ के दो बेल्ट लेने हैं, जिसे दोनों साइड से फोल्ड करते हुए टॉप स्टिच कर लें और बेल्ट आपके बनकर रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं बेल्ट हमारे रेडी हैं। इसे आपको सेंटर में जितनी भी जगह रखनी है उतनी रख सकती हैं और इसे अटैच कर लीजिए। फिर आपको क्या करना है, जो पार्ट हमने ये फ्लावर वाला रेडी किया था उसे सेंटर में रखें और इस तरीके से फोल्ड करते हुए इस फ्लावर को अटैच कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं हमारा क्यूट सा फ्लावर बनकर रेडी है। अब हम इसे फोल्ड करके साइड से स्टिच कर लेंगे। इसे सीधा कर लीजिए और सेकंड DIY हमारा रेडी है और इसमें एक जादू रखा हुआ है जो मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरीके से इसे फोल्ड करिए और डोरी को खींच लेंगे तो ये एक छोटा सा फ्लावर बनकर रेडी हो जाएगा। और जब भी चाहें आपको ज़रूरत लगे तब आप इसे खोल के बड़ा बना सकती हैं। और इसमें शॉपिंग बैग बाज़ार वगैरह में जा रहे हैं, किराना स्टोर में स्टोर में जा रहे हैं, कहीं पे भी जा रहे हैं, सब्जी मार्केट जा रहे हैं तो आप इसे यूज़ कर सकती हैं। देखिए ऐसे आपको इसे सिर्फ खोलना है और ये आपकी बैग बड़ी हो गई। और जब चाहें इसे छोटी बनाएं, जब चाहें बड़ी बनाएं। कमेंट में एक बार ज़रूर से बताना कि ये मेहनत, मेरी मेहनत आपको कैसी लगी। अब फोल्ड करते हैं और आगे बढ़ते हैं हमारे थर्ड DIY की ओर। और, और कौन सा DIY आपको ज़्यादा अच्छा लगा है वो भी मुझे बताना। छोटा सा आइडिया था। तो यहाँ पे हमने शर्ट पीस का कपड़ा ले लिया है, कट कर लेंगे। हमारा लास्ट और थर्ड DIY है और इसी के नाप से फोम नॉन वन कट किए हैं, टेन बाय टेन इंच के दो पार्ट कट किए हैं। इसे हम क्विल्ट करके रेडी कर लेंगे कुछ इस तरीके से। और जिसे जिसे क्विल्ट करना नहीं आता, देखिए इस तरीके से एक स्टिच कर लीजिए सीधी सी, फिर यहाँ से एक सीधी सीधी लाइनें कर लीजिए कुछ इस तरीके से, तो बिल्कुल सलवटें आपकी नहीं पड़ेंगी। अब हम थ्री इंच पे मार्किंग करेंगे, कट लगा लेंगे वहाँ पे और वहाँ अटैच करेंगे जिप।
ऊपर का पार्ट अटैच करेंगे, टॉप स्टिच करेंगे, रनर डाल देंगे। फोल्ड करेंगे और कॉर्नर से राउंड शेप दे देंगे। अब इसी के नाप से नॉन वन लिया है, इसे स्टिच करके जोड़ लेंगे दोनों पार्ट को। कुछ इस तरीके से आपको जोड़ना है। उसके बाद हम सेवनटीन बाय टेन इंच के दो पार्ट ले लेंगे। सॉरी, हमने एक ही पार्ट लिया है और इसे साइड से हमारे जो पॉकेट रेडी किए थे वो जोड़ेंगे। दो पार्ट अब लेंगे 18.5 बाय 12.5 इंचज़ के। सिक्स इंचज़ में हमें इस पार्ट पे मार्किंग करनी है कॉर्नर से। इस मार्किंग पे हम लगाएंगे, यहाँ पे देखिए नाइन इंचज़ पे भी हम मार्क कर लेंगे। एक सीधी लाइन कर लेंगे ताकि हमें पता चले कि यहाँ पे हमें बेल्ट अटैच करने हैं। तो मैं यहाँ पे रेडीमेड बेल्ट ले रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो कपड़े का बना सकती हैं। Thirty nine point five by one inches के ये बेल्ट है, वन पॉइंट फाइव या वन इंचज़ के आप रख सकते हैं। ये रेडी है तो जो भी साइज़ आएगी वो चल जाएगी। इसे स्टिच करके ऐसे जोड़ लें। यहाँ से सीधा जाना है, फिर इस तरीके से घुमाना है और नीचे की ओर आपको जाना है। उसी तरीके से आप दूसरी साइड बेल्ट को अटैच कर लें। दोनों पार्ट में हमने बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब यहाँ एक हमें जिप अटैच करनी है। जिप को कुछ इस तरीके से सीधा करके स्टिच कर लें, फिर आप टॉप स्टिच कर लीजिएगा। और वीडियो पसंद आए, यूज़फुल लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और फिर टॉप स्टिच करें, रनर ऐड करें और ये जो पार्ट है उसे इस तरीके से फोल्ड करें। सेंटर में एक नॉचिस लगा लें। इस नॉचिस को और जिप वाला जो पार्ट है उसको मिलाते हुए स्टिच करिए। यहाँ से ऐसे घुमाते हुए अच्छे से हल्के हाथों से आपको स्टिच करना है। ज़्यादा आपको खींचना नहीं है, नहीं तो क्या होगा कि कपड़ा आगे पीछे हो सकता है। अब यहाँ से इसे फोल्ड करते हुए यहाँ तक आना है और फिर से आप फोल्ड कर लीजिए। और यहाँ पे देख लेना है कि जो हमारा साइड के पॉकेट वाला पार्ट है उसे सेंटर में नॉचिस और जिप वाला पार्ट मिलना चाहिए। और फिर से इस तरीके से घुमाते हुए यहाँ कॉर्नर तक आए और फिर इस तरीके से आपको स्टिच करके घुमाना है। पूरे राउंड में अच्छे से स्टिच करते हुए ये हमारा ट्रैवल बैग बनकर रेडी। तो इतना आसान है बड़ा सा ट्रैवल bag banana, तो बिना पैसे खर्च किए आप बहुत सारी चीज़ें बना सकती हैं। अब हम इसे करेंगे सीधा और देखिए थ्री पॉकेट है इसमें, बहुत बड़ा ट्रैवल बैग है, कहीं पे भी आपको ट्रैवलिंग में जाना है यूज़फुल लगेगा। तो होप करती हूँ थर्ड DIY भी आपको पसंद आया होगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।